हेलो गाइस, चैनल में आपका स्वागत है, FuRyGAMING चैनल में आपका स्वागत है। तो आज यहाँ पर हम इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप मोबाइल से स्ट्रीम कैसे कर सकते हैं और without any video delay, without any audio delay, और दोनों भी ऑडियो आप कैसे ले सकते हैं, means game voice as well as आपका खुद का वॉइस कैसे ले सकते हैं, प्लस आप अपने टीममेट से भी सेम टाइम पे कैसे बात कर सकते हैं। क्योंकि आजकल आप डायरेक्ट मोबाइल से स्ट्रीम कर सकते हैं, पर या तो उसमें आप टीममेट से बात नहीं कर सकते अगर आपको अपना वॉइस देना है स्ट्रीम में। अगर आपको टीममेट से बात करना है तो आपके स्ट्रीम पे आपका वॉइस नहीं आएगा, क्योंकि ANDROID हमें सपोर्ट नहीं करता है दोनों भी वॉइस साथ में रिकॉर्ड करने का। तो आज हम वो देखेंगे। तो तो हम चलते चलिए चलते। तो इसके लिए आपको पहले एक मोबाइल लगेगा, एक लैपटॉप लगेगा। जी हाँ, लैपटॉप या फिर कंप्यूटर लगेगा, क्योंकि आप देख सकते हैं जितने भी बड़े स्ट्रीमर्स ये है तो या तो लैपटॉप या तो कंप्यूटर यूज़ करते हैं। नॉर्मल लैपटॉप मतलब बेसिक सा काम करने वाला भी चल जाएगा, कि इतना हैवी यूज़ नहीं है। बस आपको पर लैपटॉप से STREAMING करना है तो देख लीजिए कि आपका इंटरनेट कनेक्शन बराबर हो और आप पर मोस्टली थर्टी एफ पी एस आराम से रन कर पाए आपका लैपटॉप। तो जैसे कि हम यहाँ पर दिखाता हूँ कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेरा मोबाइल का स्क्रीन आपको दिख रहा है। तो ऐसे ही यहाँ पर मैं दिखाऊंगा। प्लस ऑडियो के लिए हमें क्या क्या इक्विपमेंट चाहिए, एक्सेसरीज चाहिए, मैं आपको वो बताऊंगा। तो जो भी एक्सेसरीज और इक्विपमेंट है उसका लिंक भी मैंने डाला है। मैं अभी आगे चल के वीडियो में आपको बताऊंगा कि वो क्या क्या इक्विपमेंट है, उसे कैसे यूज करना है, कैसे उसे लगाना है, कैसे यूज करना है और कैसे उसको ओबीएस में सेटअप करना है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो आगे चल के वीडियो में वो बताऊंगा। होप मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ डिटेल्ड वे में। तो चलिए आगे चल के हम वीडियो में देखते हैं कि हमें ये कैसे यूज़ करना है। तो हम अभी देखते हैं कि हमें यहाँ पर क्या क्या इक्विपमेंट यूज़ आने वाला है। तो चलिए let's go. Hello guys, तो चलिए हम दिखाते हैं कि यहाँ पर आपको MOBILE STREAMING के लिए क्या क्या सामान की ज़रूरत पड़ सकती है, मीन्स क्या क्या एक्सेसरीज आपको बाय करने पड़ेंगे। आ, कुछ भी एक्सेसरीज ज़्यादा महंगे नहीं है, पर ये आपको एक्सेसरीज लगेंगे क्योंकि आप अपना जो वीडियो अपने लैपटॉप पे दिखा सको और अपना ऑडियो दिखा सको और विदाउट एनी डिले की दोनों वीडियो और ऑडियो में कोई डिले नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहले आता है यहाँ पर एक SOUND CARD. तो ये यहाँ पर एक QUANTAM का SOUND CARD है, एक बार मैं फोकस कर देता हूँ। यह QUANTAM का SOUND CARD है और इसमें से दो पोर्ट्स रहते हैं, एक माइक और एक स्पीकर के लिए। आप मोस्टली क्या करता है, ये आपके ऑडियो को कन्वर्ट करता है कि अगर आप उसमें कुछ ऑडियो भेज रहे हो, आउटपुट ऑडियो भेज रहे हो, तो उसको आपको इनपुट में कन्वर्ट करता है। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर USB SOUND CARD, यहाँ पर उसका नाम है। यहाँ पर तो यहाँ पर मोस्टली ज़्यादा महंगा नहीं है, पर ये अगर आप ज़्यादा चीप खरीदते हो तो फिर ये आपको साउंड में इशू दे सकता है। मीन्स आप जो साउंड उसमें दिखा रहे हो तो उसमें क्वालिटी का थोड़ा गड़बड़ हो सकता है। तो ध्यान रखिए कि अच्छे क्वालिटी का और अच्छे इसका मंगाइए कि मतलब आप इसमें से अच्छे से STREAMING कर सके, जो आपके साउंड में कोई इशू ना हो। और सेकंड चीज़ आती है यहाँ पर AUDIO COPIER. तो ये मेरे पास अमेज़न बेसिक्स का AUDIO COPIER है, पर यहाँ पर मार्केट में और भी मिलते हैं। एक सेकेंड, हाँ मार्केट में और भी मिलते हैं। ये मेरे पास फाइव पोर्ट वाला AUDIO COPIER है, मार्केट में टू दो पोर्ट वाला भी मिलता है। हमें ज़्यादा से ज़्यादा दो पोर्ट नेसेसरी है, फाइव पोर्ट की हमें गरज नहीं है। पर ये थोड़ा अच्छा क्वालिटी का मुझे लग रहा था करके मैंने मंगा दिया। तो इसमें एक साइड यहाँ पर आपका ये नॉर्मल AUDIO JACK रहता है और उसमें आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसको आप डायरेक्टली अपने मोबाइल में डाल, मोबाइल के AUDIO JACK में डाल सकते हैं और फिर उसमें आप कितने भी ईयरफोन्स हेडफोन्स लगा के यूज कर सकते हैं। तो इसको AUDIO COPIER बोलते हैं। Audio Splitter अलग होता है, AUDIO COPIER अलग होता है। तो ये AUDIO COPIER है जो आपके सिर्फ साउंड को कॉपी करके दूसरे ईयरफोन में भेजता है, इससे ज्यादा इसका कुछ काम नहीं है। नेक्स्ट चीज है Audio Splitter. तो ये है एक Audio Splitter. ये अच्छा खासा सस्ते में मिल जाता है, पर कोई इसमें क्वालिटी अच्छी मिल जाती है। बस आप अपना रिसर्च करके थोड़ा देख लीजिए कि थोड़ा रिव्यू चेक कर लीजिएगा, क्योंकि मोस्टली सब कंपनी सेम टाइप दिखने वाला बनाते हैं। मोस्टली सबसे ये, ये चीज ऐसे सेम ही दिखती है, इसमें कोई कंपनी का नाम प्रिंटेड नहीं, जैसे कि आप देखते हैं। तो इसको Audio Splitter बोलते हैं। फोकस कर लेता है एक सेकेंड, फोकस हो जा, फोकस हो जा, हाँ ठीक है, ओके इतना सही हो रहा है। और तो ये Audio Splitter है। तो ये मोस्टली एक करता है कि आपका जो ऑडियो आउटपुट आ रहा है उसको यहाँ पर एक माइक और एक ईयरफोन साउंड में का स्प्लिट करता है और उसको अलग अलग ये अलग अलग सोर्सेस में भेजता है। तो फिलहाल इसको हम Audio Splitter बोलेंगे। तो ये मोस्टली हमें सिर्फ एक साइड का यूज आने वाला है, ये हम आगे वीडियो में देखेंगे क्या यूज आने वाला है। तो एक Audio Splitter हमें यहाँ पर लगेगा, ये भी एक मेन कॉम्पोनेंट है STREAMING के लिए, आपके साउंड के लिए। नेक्स्ट आता है यहाँ पर AUX CABLE. तो ये यहाँ पर एक्समेट का AUX CABLE है मेरे पास, अगर यहाँ पर दिख रहा रहेगा तो एक्समेट का AUX CABLE है। तो ऐसे AUX CABLE आपको पता ही रहेगा, ऐसा दो AUDIO JACK रहना चाहिए, उसमें आप एक अपने जिसमें से आप गाड़ियों में यूज करते हैं तो यहाँ पर एक में से जो आप कुछ भी गाना बजाना चाहते हैं तो दूसरा आप अपने गाड़ी में डालते हैं। सेम इसका यूज है, यहाँ पर हम ऑडियो ट्रांसफर करने के लिए इसको बनाएंगे। तो ये AUX CABLE जरूरी है। तो यहाँ पर ये मेरे पास एक्समेट का AUX CABLE है, छोटा चलेगा, ये मेरे पास बहुत ज्यादा बड़ा है तो ये मेरे को जितना नेसेसरी नहीं है उतना मैंने बंडल अप करके रखा है। तो ये कॉम्पोनेंट हो गया हमारा कि AUX CABLE लगेगा। नेक्स्ट is USB cable. तो ये आपके मोबाइल का USB केबल आप यूज कर सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा कि अच्छे क्वालिटी का USB केबल यूज करें जिसमें आप डेटा ट्रांसफर एंड ऑल हो सके, नॉट ओनली चार्जिंग वाला USB केबल. और ये मेरे पास सी टाइप वाला USB केबल है क्योंकि मेरे फोन सी टाइप सपोर्ट करता है। तो ये USB केबल जो और ये अच्छे क्वालिटी का चाहिए क्योंकि इसको आप ऑलमोस्ट स्ट्रीम करते वक्त अपने मोबाइल में लगा के रखेंगे तो अगर ये ज़्यादा ढीला होता है तो फिर आपको वो video on off on off होता रहेगा, तो फिर वो तो आपको पसंद नहीं आएगा कि आप ये नहीं चाहते कि कुछ डिस्टर्बेंस हो वीडियो में। तो ये हमारा AUX CABLE sorry यूएसबी केबल लगने वाला है आपके फ़ोन को जो सपोर्ट करेगा और जो अच्छे क्वालिटी करेगा जिसमें डेटा ट्रांसफ़र हो सके। तो ये एक कंपोनेंट हो गया। उसके बाद आपको लगेगा आपको ईयरफोन्स, तो ईयरफोन्स आप कोई भी नॉर्मल यूज़ कर सकते हैं, मेरे एम आई के ईयरफोन्स है बेसिक्स, तो फिर आप ये भी यूज़ करते हैं। ईयरफोन्स के लिए कोई पर्टिकुलर कुछ चीज़ नहीं है कि आपको यही पर्टिकुलर ईयरफोन यूज़ करना है, आप जो भी यूज़ करते कर सकते एज पर योर चॉइस। तो ये लगने वाला है हमें हमारे ईयरफोन्स लगने वाले। और फिर आगे चल के देखते हैं कि इसको हम मोबाइल में यूज़ कैसे करने वाले हैं। तो चलिए गाइस, फिर अब हम देखते हैं कि हमें यहाँ पर ये, ये एक्सेसरीज है जो है उसको हम ये लगाना कैसे है। तो ये आपको एक मोबाइल लेना जिसमें आप PUBG खेलते हो। तो ये मैंने अभी फिलहाल मैं इसमें नहीं खेलता, ये मैंने अपने मतलब सिर्फ एक रेफरेंस के लिए लिया है। एक मिनट मुझे ये ऑफ कर, तो ये रेफरेंस के लिए लिया है। आ, ये रेफरेंस तो हम देखते हैं, तो इसमें यहाँ पर एक Audio Jack जैसे कि आप देख सकते हैं। तो मेन हम ऑडियो का बताएंगे आपको फिलहाल, तो पहले ऑडियो और ये आपका यूएसबी। तो यूएसबी पोर्ट के साथ आपको बस इतना ही करना है कि आपको अपना यूएसबी कनेक्ट करना है लैपटॉप के साथ और या फिर कंप्यूटर के साथ, और आपको एपीके मिरर ऑन करना है। आप ऑन करते ही वो अपने आप अपना आपके मोबाइल का एक्सेस ले लेगा, आपको मोबाइल पे इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा और उसको आपको बस ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग का आपको ये देना है, उसको एक्सेस देना है, फिर वो अपने आप अपना दिखा देगा। नेक्स्ट आता है कि आप ये मोबाइल लेंगे तो उसकी सबसे पहले हमें अपना audio copier लेना है। Audio copier को हम अपने हेडफोन जैक में पुट लगाएंगे, ये आपका हो गया। अब आप इसमें से पोर्ट करना है। तो नेक्स्ट थिंग जो आप लगाएंगे वो है एक Audio Splitter. Audio Splitter लगाना है आपको, तो ये Audio Splitter लगा दिया। Audio copier use करने का सिर्फ एक ही मोटिव है कि आप ईयरफोन्स यूज कर पाओ सेम जिसके साथ आप यहाँ पर लैपटॉप में भी आपको साउंड भेजना है, तो दोनों काम आप एक साथ कर पाओ। तो ये यहाँ पर मैंने एक साइड पे ईयरफोन्स लगा दिया अपना नॉर्मल, तो ये आपको अपना ईयरफोन्स आपने लगा दिया और इसमें आपका माइक भी चलेगा, तो आपको कोई टीममेट्स के साथ बात करने के लिए कोई इशू नहीं होगा क्योंकि इसमें आप माइक सपोर्ट करता है। तो अगर खरीदते समय एक ये भी देखना कि वो Audio copier में आपका माइक सपोर्ट करता है कि नहीं, ताकि मतलब आ, आ, आप टीममेट्स के साथ बात कर पाओ, तो वो चीज़ आपको देखने की है। तो ये हमने लगा दिया Audio copier में एक साइड ऑडियो यहाँ पर हेडफोन जैक अपना ईयरफोन्स लगा दिया, एक साइड स्प्लिटर लगा दिया। तो मैं फिलहाल के लिए निकाल देता हूँ क्योंकि मुझे सिर्फ दिखाना है, तो मैं इसके आगे आपको देखना है। Audio Splitter के बाद आपका अपना आपको AUX CABLE का एक साइड लेना है और आपको ध्यान रखिएगा यहाँ पर स्पीकर के साइड डालना है, माइक के साइड नहीं, स्पीकर के साइड डालना है।
यहाँ पर आपने डाल दिया तो ये क्या करेगा, जो आपका ऑडियो आ रहा है, जो ऑडियो आपको मोबाइल से आ रहा है उसका जो आउटपुट पार्ट है, जो गेम वॉइस है, जो आपका मोबाइल वॉइस है, वो आपका इसमें से स्प्लिट होगा। तो यहाँ यहाँ से जब जाएगा AUX CABLE से वो ट्रांसफर होगा। अभी मेन ये आता है कि लैपटॉप में आपको वो इनपुट में दिखाना है कि लैपटॉप आपके मोबाइल का आउटपुट नहीं ले पाएगा, पर लैपटॉप में आप इनपुट डाल सकते हैं। तो इनपुट दिखाने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर हमने देखिए, यहाँ पर हमने ये हेडफोन्स के पास लगाया है, तो यहाँ पर उसका रिवर्स करना है। जो SOUND CARD है, SOUND CARD में हमें यहाँ पर उसे माइक पे लगाना है। माइक पे लगा दिया और आपको सिंपल करना है कि इसे अपने लैपटॉप पे लगा देना है, कंप्यूटर पे लगा देना है। अगर आप कंप्यूटर यूज कर सकते हैं, कंप्यूटर यूज करते तो आपके लिए आपको एक एक्सेसरीज एक एक्स्ट्रा खरीदनी पड़ेगी, जो भी जो कि होगा एक एक्सटर्नल माइक, क्योंकि आपके कंप्यूटर पे डेस्कटॉप पे माइक नहीं रहेगा, लैपटॉप में इनबिल्ट माइक रहता है तो उधर इशू सॉल्व करता है। पर अगर आप लेते हैं तो आपको एक माइक लगाना पड़ेगा आपके कंप्यूटर पे अलग से, जिसमें आप अपना वॉइस ले पाए। फिलहाल यहाँ पर मेरे पास लैपटॉप है तो मैं वही दिखा रहा हूँ। बाद में माइक को आप कंप्यूटर पे बहुत ईजी है माइक को इंस्टॉल करना, कोई ज़्यादा है नहीं, आपको प्लग एंड प्ले टाइप का होता है। तो ये हो गया। तो ये आपको हम देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमने अपना AUDIO COPIER लगाया, उसके बाद यहाँ पर हमने SPLITTER लगाया, उसके बाद हमने AUX CABLE लगाया और उसके बाद हमने उसको AUX CABLE को SOUND CARD से लगाया। SOUND CARD को आप डायरेक्ट अपने लैपटॉप में प्लग इन करेंगे। बस ये ध्यान रखना है कि SPLITTER पे आपको हेडफोन पे लगाना है और SOUND CARD पे आपको ये माइक पे लगाना है, क्योंकि ये मेन है, क्योंकि ये आपके आउटपुट को इनपुट में कन्वर्ट कर रहा है लैपटॉप के लिए, जो कि मेन चीज है। और SOUND CARD इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, क्योंकि उसका वही काम है कि वो उसको इनपुट दे लैपटॉप को। तो हमने यहाँ पर दिखा दिया। तो इसके बाद हम चलते हैं ओबीएस पे कि ओबीएस पे क्या सेटिंग्स चूज करनी है, क्या सेटअप आपको करना है। तो चलेगा, ये अभी हम अपने लैपटॉप स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो लैपटॉप पे आपको दो चीज लगेगी, ये है ए पी ए पावर मिरर और यहाँ पर ओबीएस स्टूडियो आपको लगेगा। तो ये ए पावर मिरर आप नॉर्मल भी इंस्टॉल कर सकते हैं, पर यहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम आ सकती है कि उसका आपको ओवरले दिखाते रहेगा, मतलब स्टिकर बीचों बीच दिखाता रहेगा। और अगर आपको यहाँ पर लाइसेंस्ड वर्जन चाहिए, जो मतलब जिसमें आपको ना दिखाए और लाइफ टाइम लाइसेंस वाला चाहिए, तो मैं ट्राई करूंगा मैं उसका लिंक यहाँ पर डाल सकूं, क्योंकि उसमें आपको मतलब उसमें लाइफ टाइम लाइसेंस मिलेगा और उसमें आपको कुछ ये नहीं दिखाएगा। तो ये बेसिकली पर इसको इंस्टॉल करने के लिए बहुत मगजमारी है, मतलब तो ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा ही है, पर इसमें आप बोल समझ सकते हैं कि लाइसेंस वर्जन का मतलब मैं क्या बोल रहा है, क्रैक वर्जन है वो। तो यहाँ पर उसको वो रहेगा। तो हम चालू करते हैं इसका, मैं देखूंगा अगर मैं लिंक डाल पाऊँ तो मैं डालूंगा किसी वीडियो का जिसमें आप ये कर सके। तो let's see. तो यहाँ पर हम सबसे पहले ए पावर मिरर स्टार्ट करेंगे।
तो जैसे ये स्टार्ट होता है, हमें यहाँ पर वाईफाई कनेक्शन में नहीं लगाना है कि वाईफाई कनेक्शन में आपको सेम वाईफाई पे दोनों लैपटॉप और मोबाइल को कनेक्ट करके रखना पड़ेगा। पर यहाँ पर आपका वीडियो में थोड़ा सा एक दो सेकंड का डिले हो सकता है जो आप नहीं चाहते हैं। हम यहाँ पर यूएसबी कनेक्शन में जाएंगे, उसके बाद आपको अपने फ़ोन को यूएसबी से कनेक्ट करना है, जो कि मैं अभी करता हूँ। तो आप देखिएगा कि क्या पॉपअप आता है। तो यहाँ पर मैंने कर दिया यूएसबी कनेक्ट यहाँ पर, और यहाँ पर एक सेकंड लेगा वो डिटेक्ट करने। और ये देखिए ये डिटेक्ट कर लिया उसने। अभी यहाँ पर वो आ, ये होगा। तो अगर आप यहाँ पर फर्स्ट टाइम इसे कनेक्ट कर रहे हैं तो आपके मोबाइल पे इसका इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा, तो आपको डायरेक्टली सिर्फ इंस्टॉल करना है। स्टार्टिंग के एक दो टाइम जब भी आप इसे सेटअप करेंगे तो यहाँ पर उसको थोड़ा प्रॉब्लम आ सकता है कि मतलब वो दो तीन बार रिट्राई मारेगा, पर आप वापस एक दो दो बार ट्राई करेंगे तो वो आपको नॉर्मली हो जाएगा। बस आपको उसका एक्सेस देते रहना है, मतलब वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए एक्सेस मांगेगा और इंस्टॉल के लिए एक्सेस मांगेगा, वो आपको देना हो गया। तो जैसे कि देख सकते हैं अभी यहाँ पर मेरा मोबाइल का स्क्रीन दिख रहा है, तो मैं यहाँ पर जो भी करूँ तो अभी समझो मैं यहाँ पर PUBG चालू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने PUBG ओपन किया और यहाँ पर PUBG स्टार्ट किया और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर PUBG ऑन हो गया। आ, कुछ प्रॉब्लम नहीं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ दिख रहा है। तो ये हो गया। तो नेक्स्ट हम यहाँ पर जाते हैं, ओबीएस स्टूडियो ऑन करते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर पूरा सेटअप कैसा करना है। ओबीएस चालू किया तो ये मेरा ऑलरेडी यहाँ पर एक सीन स्टार्ट है। तो जैसे देख सकते हैं यहाँ पर आपको हमारा मोबाइल का स्क्रीन दिख रहा है। तो हम यहाँ पर नया करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे दिखता है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं आपको ऐड करना बताऊंगा कि कैसे ऐड करना है। तो जैसे चलो मैं आपके लिए एक न्यू सीन ऐड कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने न्यू सीन ऐड कर लिया। तो सबसे पहले आपको करना है, तो यहाँ पर ब्लैक स्क्रीन दिख रहा है, तो ये आपका स्क्रीन है। तो ऐड कैसा करना है, तो आप सबसे पहले हम मोबाइल की स्क्रीन ऐड करेंगे। तो यहाँ पर ऐड पे जाएंगे हम और यहाँ पर डिस्प्ले कैप्चर में जाएंगे, डिस्प्ले कैप्चर ऐड करेंगे। ओके सॉरी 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 रुक जाइए। ओके हाँ, तो यहाँ पर मैंने सीन ऐड कर लिया। तो हम आपको बताएंगे कि कैसा करना है। तो यहाँ पर हम ऐड करेंगे, यहाँ पर विंडो कैप्चर पे जाएंगे और आप कुछ भी नाम दीजिए, जैसा यहाँ पर मैं डिस्प्ले लिख देता हूँ, डिस्प्ले लिख देंगे, ओके करेंगे। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर चूज करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर हमने ए पी के ए पावर मिरर मेन यूज करेंगे। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर आप मोबाइल का स्क्रीन दिखाना स्टार्ट हो गया। ओके क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपने स्क्रीन के इसमें सेटअप कर देंगे वो। यहाँ पर हमने सेटअप किया इसको।
जस्ट सेकेंड, इसको हम यहाँ पर सेटअप करेंगे, यहाँ पर इसको बीच में ले लेंगे, या फिर आप अगर ओवरले लगाते रहेंगे तो यहाँ पर कुछ भी ओवरले लगा के इसे यहाँ पर लॉक कर देंगे। और यहाँ पर दिखे तो यहाँ पर विदाउट डिले आपका मोबाइल का स्क्रीन दिखाएगा, जो कि यहाँ पर इस ए पावर मिरर में दिखा रहा है, उसको ही हमने यहाँ पर ओबीएस में ऐड कर दिया है। नेक्स्ट, आपको जैसे कि हमने इसके पहले देखा कि हमने मोबाइल का कौन सा वायर किधर लगाया, तो से, सेम करना है आपको, तो फिर वो सेम करके उसके आपके बाद SOUND CARD को आपको मोबाइल में प्लग करना है, सॉरी लैपटॉप में प्लग करना है। लैपटॉप में प्लग करने का आप मैं बताऊंगा कि उसको कैसे ऐड कर सकते हैं आप। तो हम यहाँ पर ओपन करेंगे, यहाँ पर प्लग करें, audio output, audio inputs capture में जाएंगे, ऑडियो इनपुट कैप्चर में जाने के बाद ओके करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको दिखेगा microphone USB PM PNP sound device. तो ये आपका जो SOUND CARD है वो है, तो ये आपके SOUND CARD आपको चूज करना है, ओके दबाना है और ये आपका ये देखिए यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो यहाँ पर कोई भी आपका अगर मोबाइल का वॉइस रहेगा तो वो ऐड हो जाएगा। तो अगर समझे अभी इधर PUBG का साउंड बज रहा रहेगा तो आपको देख सकते हैं यहाँ पर PUBG के साउंड पे यहाँ पर वो बफर आ रहा है, इसका मतलब साउंड आ रहा है। ये बफर अगर आ रहा है तो इसका मतलब आपके मोबाइल से साउंड प्रॉपरली आ रहा है उसमें। तो ये हमारा मोबाइल का साउंड ऐड हो गया। नेक्स्ट is आपको अपना माइक ऐड करना है, जो कि आपके लैपटॉप में इनबिल्ट माइक है। तो आप जाएंगे ऑडियो इनपुट कैप्चर में वापस जाएंगे, ऑडियो इनपुट ओके करेंगे, एक नाम दे दीजिए ताकि आपको कुछ प्रॉब्लम ना हो। और यहाँ पर मैं यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर माइक्रोफोन एरे दिखा रहा है, रियल टेक आर ऑडियो। तो ये आपका लैपटॉप का माइक रहेगा, या फिर आप डिफॉल्ट पे भी रख सकते हैं। और यहाँ पर ओके करेंगे, यहाँ पर आपने ओके कर दिया तो देख सकते हैं यहाँ पर अभी मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर बफर दिखा रहा है, तो इसका मतलब ये भी काम कर रहा है। देखिए जैसे मैं रुक जाता हूँ यहाँ पर काम आ जाता है, ये भी काम कर रहा है। तो ये हमने ऐड कर लिया। तो ये हमारा ओबीएस सेटअप हो गया। ये सबसे इजी सेटअप है। आपने अपना मोबाइल ऑडियो डाल दिया, आपने अपना ऑडियो इनपुट डाल दिया, अपना मोबाइल का ऑडियो, अपना मोबाइल का डिस्प्ले डाल दिया और अपना खुद का वॉइस डाल दिया और इसके बाद सेटअप हो गया। ये सबसे सिंपल। इसके बाद आप डायरेक्ट जाके स्टार्ट STREAMING कर सकते हैं और यहाँ पर स्टार्ट STREAMING करें, वो आपका जो आपको ओबीएस की सेटिंग रहती है कि आपको अपना स्ट्रीम के डाल के यहाँ पर सेटिंग करना है। तो ये आपका इजी हो गया। इसके बाद आप अपना आराम से STREAMING कर सकते हैं, ना वॉइस का डिले होगा ना कुछ होगा, यहाँ पर आराम से आपका काम हो जाएगा। तो ये सबसे इजी है। तो सेम मैं ये भी यूज़ करता हूँ, बस मैंने यहाँ पर ओवरले लगा रखी है तो उसके वजह से यहाँ पर है। बाकी यहाँ पर जैसे कि है जो सेम चीज़ सेम मैंने ऐड किया है और यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। आप इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको विदाउट एनी डिले यहाँ पर ओबीएस में दिखता है। तो हम अगर आप सामने सामने देखें यहाँ पर देख सकते हैं विदाउट एनी डिले वो ओबीएस पे दिखता है और विदाउट एनी साउंड डिले भी जाएगा, क्योंकि साउंड में भी कोई डिले नहीं होगा, क्योंकि दोनों भी सिंक अपने आप हो जाएगा, क्योंकि इसमें दोनों में भी कोई डिले नहीं है। तो ठीक है, तो यही था हमारा सेटअप। तो यहाँ पर आप इजीली स्ट्रीम कर सकते हैं, ऐसे ही मैं स्ट्रीम करता हूँ। तो ये सबसे इजी वे था ऑफ STREAMING. यहाँ पर अपने लैपटॉप में, लैपटॉप का आपको कोई ज़्यादा स्पेसिफिकेशंस नहीं चाहिए, नॉर्मल लैपटॉप भी आप ले सकते हैं जिसमें नॉर्मली STREAMING हो जाए यहाँ पर, क्योंकि बस माइक चाहिए आपको और यहाँ पर आपका ऐप्स चलने चाहिए विदाउट एनी प्रॉब्लम, बाकी सब आपका हो सकता है। तो यही था यहाँ पर कि हम मोबाइल से STREAMING कैसे करते हैं। तो तो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आया रहेगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ए पावर मिरर के बारे में वीडियो बना तो मैं उसका वीडियो अलग से बना सकता हूँ, क्योंकि मैं उसको इसमें ऐड नहीं करना चाहता, क्योंकि वो एक क्रैक इंस्टॉल करने वाला वर्जन है, तो मे भी वो वीडियो में प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए मैंने उसके साथ ऐड नहीं किया। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं ए पावर मिरर को कैसे इंस्टॉल करके कैसा उसका क्रैक वर्जन डालना है तो उसमें आप मेरे को बता दीजिएगा, तो मैं आपको उसमें उसके लिए एक अलग वीडियो बना दूंगा और जल्द से जल्द अपलोड कर दूंगा। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और थैंक यू फॉर वॉचिंग। तो चलिए तब तक के लिए चलते हैं, tata bye bye, see you.